चलते हैं आज DELHI POLICE Constable का जो कि मेल एंड फीमेल दोनों के लिए बम्पर एक भर्ती निकल गया है, जिसका पद है 5846। और देखते हैं अलग-अलग कैटेगरी में कितना पद है, वहाँ देखेंगे। पहले इससे पहले ये जानकारी देते हैं कि इसका जो है अप्लाई करने का डेट 1 अगस्त से चालू हो गया है और अंतिम तिथि 7 सितंबर 2020 है। इसका जो एप्लीकेशन Online होगा SSC के माध्यम से होगा। जो भी सारे प्रक्रिया कंडक्ट कराएगा तो SSC ही कराएगा, जो कि कर्मचारी चयन आयोग भारत सरकार का जो है उसी के द्वारा यह कंडक्ट होगा, जो कि दिल्ली पुलिस का कांस्टेबल का जो भर्ती निकला है। तो चलिए इसका विशेष जानकारी हम नोटिफिकेशन के माध्यम से देंगे। इससे पहले यदि आप चैनल पे हैं न्यू तो चैनल को Subscribe एंड Like जरूर कीजिए और दोस्तों के पास शेयर करते रहिए। चलिए चलते हैं इसके नोटिफिकेशन पे, क्या नोटिफिकेशन में बताया गया है। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन पे आ गए हैं, भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग यहाँ दिया हुआ है। इसके माध्यम से हम सारी जानकारी लेंगे कि कब इसका एप्लीकेशन का लास्ट डेट है, कब पेमेंट का लास्ट डेट है, सब अलग-अलग यहाँ दिया हुआ है। देखिए नोटिस लिखा हुआ है कांस्टेबल यहाँ male and female Delhi police examination 2020। चलिए यहाँ पे दिया हुआ है date of submission online application 1 अगस्त से चालू हुआ है, जिसका लास्ट 7/9/2020 तक है। उसके बाद चलते हैं last date and time receipt online application 7/9 यानी तेईस बजकर तीस मिनट पर यह इसका लास्ट टाइम होगा अप्लाई करने का। उसके बाद आगे है last date and time for marking online यानी पेमेंट करने का 9/9/2020 तक ही है। उसके बाद लास्ट डेट एंड टाइम ध्यान दीजिएगा फॉर जनरेशन ऑफ ऑफलाइन, यदि चालान से माध्यम से पेमेंट करते हैं तो उसका डेट है 11/9/2020 तक। उसके बाद लास्ट डेट पेमेंट थ्रू चालान के द्वारा उसका वर्किंग जो बैंक है वह 14/9 तक काम कर सकता है। उसके बाद है डेट कंप्यूटर बेसिस, यानी ध्यान दीजिएगा सीबीटी एग्जाम होगा इसका, सीबीटी के माध्यम से एग्जाम होगा इसका, जो कि 27 नवंबर 2020 से लेकर चौदह नवंबर चौदह दिसंबर 2020 तक इसका एग्जाम होगा। ध्यान दीजिएगा 14 नवंबर 2020 से लेकर 14 दिसंबर 2020 तक एक इसका टेंटेटिव सीबीटी एग्जामिनेशन डेट निकाल दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं, इसका नोटिफिकेशन जो दिया गया है इसमें कितना कैटेगरी वाइज वैकेंसी है देख लेते हैं। चलिए आगे देखते रहिए। देखिए यहाँ पे पे स्केल भी दिया हुआ है जिसका लेवल 3 है, पे स्केल का लेवल 3 है, जिसमें 21,700 लेकर 69,100 रुपया है टोटल यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए लेवल 3 में है। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट वाइज दिया हुआ है कांस्टेबल एक सर्विस, यहाँ पे ध्यान दीजिए मेल के लिए दिया हुआ है। जनरल में 1681 पोस्ट है, जिसमें ई डब्ल्यू एस के लिए 343, ओबीसी में छः सौ बासठ है, एस सी के लिए 590, एस टी के लिए एक सौ सत्तावन, टोटल 3433 पोस्ट है। उसके बाद कांस्टेबल यहाँ पे आ जाते हैं मेल में, जो कि एक सर्विसमैन यानी अदर के लिए 94 सीट है और ई डब्ल्यू एस के लिए 19 सीट, ओबीसी के लिए 37, एस सी के लिए 52, एस टी के लिए 24, टोटल है 226।
उसके बाद उसी तरह आगे देखते हैं कि मेल में कांस्टेबल दिया हुआ है, यहाँ पे तिरानवे पोस्ट है। उसके बाद उन्नीस, सैंतीस, सड़सठ और सत्ताईस है, जो कि टोटल दो सौ तैंतालीस है। उसके बाद कांस्टेबल फीमेल पे आते हैं तो नौ सौ तैंतीस सीट है, जो कि जनरल के लिए नौ सौ तैंतीस है और ई डब्ल्यू एस में दो सौ दो है, ओ बी सी तीन सौ सतासी है। इसी प्रकार यहाँ टोटल एक हज़ार नौ सौ चौवालीस हो गया। टोटल मिलाकर पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस पोस्ट हुआ टोटल। सारे वैकेंसी का कैलकुलेट करते हैं तो पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस आएगा। उसके बाद चलते हैं आगे, इसका विशेष जानकारी क्या किस क्वालिफिकेशन पे है इसका जानकारी हम लेते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, किस दे यहाँ पे दिया हुआ है कि जो एज लिमिट है अठारह से पच्चीस है। पहले यहाँ देख लेते हैं कि 18 से 25 इसका एज लिमिट किया गया है, जो कि एक सात दो हज़ार बीस से कैलकुलेट करने पे आना चाहिए। क्लियर है, जो कि डेट ऑफ बर्थ दो सात दो हज़ार सॉरी दो सात उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर एक सात दो हज़ार दो के बीच में इसका जन्म तिथि होगा, तो यह यह फॉर्म के लिए अप्लाई करने के लिए एक्सेप्टेबल होगा। और उसके बाद चलते हैं कि जो अलग से रिलेक्शन मिलता है एज के लिए, एस सी एस टी के लिए 500 ईयर यानी फाइव ईयर फाइव ईयर मिलता है एस सी एंड एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए थ्री ईयर्स। उसी प्रकार यहाँ सारा दिया हुआ है प्रक्रिया। आगे चलते हैं हम डायरेक्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जो कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है क्या मांगा गया है, हम चलते हैं इसका आगे प्रक्रिया देख लेते हैं। चले हम डायरेक्ट आ जाते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे हम चले आए। चलिए यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे हम आ गए हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ दिया हुआ है कि सात नौ दो हज़ार बीस तक आपका जो टेन प्लस टू, ध्यान दीजिएगा सीनियर सेकेंडरी यानी बारह क्लास जो पास किए हैं सात नौ दो हज़ार बीस के अंदर होना चाहिए। क्लियर है, जिसका क्लोजिंग डेट है उसके अंदर ही आपको पास होना चाहिए टेन प्लस टू। उसके बाद आगे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इज बारह पास, मतलब ग्यारह भी पास उसके साथ होना चाहिए, ये नहीं कि डायरेक्ट बारह क्लास। आगे उसके बाद दिल्ली पुलिस जो है, मान लीजिए अगर दिल्ली पुलिस में यदि कोई सर्विस है पहले से, कोई उसका पुत्र या पुत्री जो भी, उसके बाद मल्टी टास्किंग स्टाफ यानी दिल्ली पुलिस में कोई एमटीएस है तो वो भी इसके लिए फॉर्म के अप्लाई करने के लिए उसका पुत्र या पुत्री हो सकता है। ध्यान दीजिएगा आगे। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि उसके साथ साथ एलएम भी होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, मोटरसाइकिल या कार के जानकारी होना चाहिए, जो जिसका आ, मांगा जाएगा जो कि डीएल है, ड्राइविंग लाइसेंस मेल कैंडिडेट के लिए ही केवल है, जिसका पी पीईटी यानी जो फिजिकल होगा, फिजिकल से पहले यानी फिजिकल तक आप उसको वैलिड मान सकते हैं, यानी उतना तक आके अंदर है तो ले जा सकते हैं ड्राइविंग लाइसेंस को, ठीक है। लेकिन ये नहीं कि आप जो लर्निंग किए हैं उसको ले जाकर अब उस लाइसेंस को दिखाकर आके पीएटी कर सकते हैं, नहीं, यानी फिजिकल के लिए वो एक्सटेबल नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आगे चलते हैं, हम इसके जानकारी लेते हैं, सेंटर कहाँ कहाँ इसका होगा, चलिए हम लेते हैं जानकारी।
देखिए हम सेंटर पे आ गए हैं। सेंटर एग्जामिनेशन यहाँ लिखा हुआ है, कहाँ कहाँ सेंटर है। ऑल इंडिया कोई भी कैंडिडेट इस फिलअप कर सकता है फॉर्म को, क्योंकि SSC के थ्रू है। जहाँ देखिए यहाँ एग्जामिनेशन सेंटर दिया हुआ है और उसका कोड भी दिया हुआ है। यहाँ बेंगलोर, दरभंगा सारे दिया हुआ है। यह बिहार में सेंट्रल और उत्तर प्रदेश का है। सेंट्रल रीजन है सीआर रीजन का, जो कि बिहार एंड उत्तर प्रदेश में होता है SSC का रीजन, जिसका भागलपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया इसी तरह सारे दिया हुआ है। बनारस भी उत्तर प्रदेश के लिए, कानपुर, प्रयागराज, इलाहाबाद है, लखनऊ है। उसी प्रकार यहाँ ध्यान दीजिए कि ई आर रीजन में भी, एक्सटर्नल रीजन में भी है, अलग अलग सारे यहाँ दिया हुआ है सेंटर। इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर कर इस नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद चलते हैं आगे, जानकारी हम लेते हैं इसका सीबीटी एग्जाम जो होगा, सिलेबस क्या है और कितने नंबर का कौन सा सब्जेक्ट पूछा जाएगा, उसके ऊपर हम चलते हैं। देखिए यहाँ सेंटर तो पता चल गया, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा और वहाँ अप्लाई कर दीजिएगा। चलिए हम इसके चलते हैं, ये सीबीटी एग्जामिनेशन जो होगा किस तरफ होगा, किस सब्जेक्ट पर होगा, चलिए देखते हैं। चलिए यहाँ पे आ गए हम कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन यानी सीबीटी एग्जाम होगा पहले, उसके बाद फिजिकल होगा जो कि मल्टी चॉइस क्वेश्चन पेपर होगा, सौ नंबर का होगा, सौ मार्क्स का होगा। वन ऑब्जेक्टिव टाइप का मतलब मल्टी, जो कि नब, इसका टाइम नब्बे मिनट डेढ़ घंटा दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज दिया हुआ है पार्ट वन में, यानी पार्ट ए में जनरल नॉलेज करेंट अफेयर्स मिलाकर टोटल क्वेश्चन पचास पूछे जाएंगे, पचास मार्क्स का। उसके बाद रीजनिंग में चले आएंगे पार्ट बी में, तो पच्चीस क्वेश्चन आपका नंबर पूछे जाएंगे, पच्चीस मार्क्स का भी होगा, जो कि पहले यह पैंतीस नंबर का पूछा जा रहा था, पैंतीस क्वेश्चन था, जो कि इसको दस हटाकर कंप्यूटर में डाल दिया गया है, वह पच्चीस बनकर पच्चीस बन गया रीजनिंग, अब दस बन गया कंप्यूटर। न यहाँ पे चले आते हैं मैथ में, न्यूमेरिकल एबिलिटी जो है पंद्रह नंबर का है, पंद्रह मार्क्स का है। उसी प्रकार यहाँ पे ध्यान दीजिए computer fundamental, M S Excel, M S Word. उसी प्रकार इंटरनेट जो भी है वेब ब्राउजर की जानकारी दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दस नंबर का होगा। इसका जो क्वेश्चन कंप्यूटर का आ रहा है, इसी चैनल के माध्यम से कंप्यूटर का भी प्रैक्टिस कराया जा रहा है, वहां से आप लोग प्रैक्टिस का जरूर जाकर प्लेलिस्ट में कंप्यूटर का एक सेक्शन दिखाई देगा, वहां से आप लोग पर डे क्वेश्चन को आप लोग पढ़िए, एक से एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं आ सकता है। चलिए वहां से देख लीजिए आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में उसका direct link दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां भी जाकर देख सकते हैं। यह हम नेगेटिव मार्क होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स का होगा, जो कि प्रत्येक रॉन्ग को आंसर पे होगा। उसके बाद आगे चलते हैं, इसका फिजिकल स्टैंडर्ड क्या है। चलिए हम फिजिकल पे आ गए हैं। देखिए फिजिकल में क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या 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 दौड़ है, किस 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 का दौड़ के लिए कितना एलिजिबल है। देखिए यहाँ पे पहले यहाँ पे मेल कैंडिडेट पे आ जाते हैं। मेल कैंडिडेट के लिए दिया हुआ है एज के अनुसार है, ध्यान दीजिएगा तीस से अप टू यानी तीस से नीचे यदि आपका एज है तो छः मिनट में सोलह सौ मीटर को रेसिंग करना है। लॉन्ग जंप चौदह फीट है। उसके बाद हाई जंप जो है तीन मिनट सॉरी तीन तीन फुट नौ मतलब इंच है टोटल। उसके बाद आगे चले आते हैं तीस से चालीस ईयर के बीच में है तो सात मिनट में सोलह सौ मीटर रेसिंग करना है, तेरह फीट लॉन्ग जंप है। उसके बाद तीन फुट छः इंच है हाई जंप।
उसके बाद अगर 40 से ऊपर के बात करते हैं एज का तो 8 मिनट में रेसिंग करना है 1600 मीटर। उसके बाद 12 फुट है लॉन्ग जंप के लिए और 3 फुट 3 इंच है हाई जंप के लिए। उसके बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए अलग अलग यहाँ पे मेल के लिए दिया हुआ है हाइट भी, जो कि मिनिमम जो है 170 सेंटीमीटर है, लेकिन अदर अगर ये है इंडिया मतलब इंडिया को छोड़कर दूसरा अगर है तो उन लोगों के लिए देखिए सॉरी यहाँ पे जैसे कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का है तो अलग अलग यहाँ पे स्टेट के लिए अलग अलग स्टेट जैसे कि कोई कोई है यहाँ पे स्टेट के लिए देखें सिक्किम जैसे है, नागालैंड है, अलग अलग के लिए पाँच सेंटीमीटर यहाँ नाम दिया गया है। उन लोग अगर कैंडिडेट है तो पाँच सेंटीमीटर आप लोग के लिए हाइट में छूट मिलेगा। उसके बाद चले आते हैं एसटी कैंडिडेट पे, तो एसटी पे पाँच सेंटीमीटर मिलेगा। उसी प्रकार अगर कोई सर्विसमैन है दिल्ली का या कोई एमटीएस दिल्ली में है तो उन लोगों के लिए पाँच सेंटीमीटर का छूट हाइट में मिलेगा। चले आते हैं चेस्ट में इक्यासी सेंटीमीटर मिनिमम है। उसके बाद उसको फुलाना है जो कि चार सेंटीमीटर ही फुलाना है। उसके बाद चले आते हैं उसी प्रकार यहाँ दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर अलग अलग एसटी के लिए छूट दिया जाएगा। चेस्ट में भी अगर दिल्ली में कोई सर्विसमैन है तो पाँच सेंटीमीटर छूट दिया जाएगा। चले आते हैं फीमेल पे। फीमेल का दिया हुआ है टेस्ट जो है फिजिकल एज के अनुसार दिया हुआ है, तीस से नीचे है तो आठ मिनट में सोलह सौ मीटर, लॉन्ग जंप दस फीट, हाई जंप तीन फीट। उसके बाद तीस से चालीस ईयर के बीच में बात करते हैं तो नौ मिनट में सोलह सौ नौ फीट में लॉन्ग जंप यहाँ दिया हुआ है। उसके बाद दो फीट नौ इंच हाई जंप। उसी प्रकार 40 एज ऊपर जाते हैं तो 10 मिनट में आपको 1600 मीटर रेसिंग करना है लॉन्ग जंप 8 फीट के लिए। उसके बाद 2 फीट 6 इंच आ जाता है हाई जंप। तो यह सारी प्रक्रिया आप लोग को समझ में आ गया होगा। उसके बाद चलते हैं, सारे यहाँ डिटेल दिया हुआ है, इसका फिलअप फॉर्म जो होगा SSC के मेन साइट से होगा। लड़की का जो हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है मिनिमम, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। चलिए तो ये समझ में आ गया होगा, यह सेंटीमीटर में है, इसको अगर फुट में निकालते हैं तो पाँच फुट कुछ होगा, जो कि तेईस पॉइंट कुछ करके सेंटीमीटर एक फुट में होता है। तो कैलकुलेट आप लोग कर लीजिएगा। तो यह वीडियो जरूर समझ में आया होगा। इसी तरह चैनल पे बने रहिए, आप लोग के लिए यह इसी प्रकार का अपडेट पल पल के लिए आते रहेगा, हर नोटिफिकेशन, हर रिक्रूटमेंट के जानकारी के लिए। तब तक के लिए हम लेते हैं विराम। जय हिंद, जय भारत।